हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study With Sonal में। तो कैसे हैं आप लोग? इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले SBI PO 2022 की कंप्लीट स्ट्रेटजी प्रीलिम्स की, ठीक है। और बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि अदर एग्जामिनेशन से ये अलग कैसे होता है, इसमें क्वेश्चन का लेवल टफ होता है, प्रीलिम्स में क्वेश्चन के लेवल कैसे होते हैं, मेंस में कैसे होते हैं, सभी पे एक एक करके बात करूंगा। और आप यहाँ पे देख रहे होंगे मैंने यहाँ 67.25 मार्क्स लिखा, जो थंबनेल में आपने देखा भी होगा, ये मेरे स्कोर रहे थे पिछले साल SBI PO के प्रीलिम्स के पेपर में। मेरा, मैंने इंटरव्यू दिया था, मेरा फाइनली सिलेक्शन नहीं हो पाया था, वन पॉइंट समथिंग मार्क्स से कट ऑफ से मेरा पीछे रह गया था, तो मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया था SBI PO में, ठीक है। तो मेरे प्रीलिम्स में 67.25 मार्क्स थे, तो और पिछले साल की कट ऑफ जो थी प्रीलिम्स की वो 63 गई थी, ठीक है। तो उतने अच्छे स्कोर भी नहीं है, बट हाँ आप जब एक बार दोगे पेपर, जब आप अटेम्प्ट करोगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ थोड़ा सा लेवल अप तो होता है, I B P S P O से हल्का सा थोड़ा सा इसमें रहता है। क्वेश्चन का जो होता है ना कैलकुलेटिव थोड़ा सा एस बी आई पूछ देते हैं, इसमें आपको क्वांट में देख लो, रीजनिंग में देख लो, थोड़ा सा इसके पजल भी कैलकुलेटिव हो जाते हैं, इसके डी आई भी कैलकुलेटिव थोड़े थोड़े से रहते हैं, और इंग्लिश में भी इंग्लिश ठीक ठाक था मेरे शिफ्ट का। तो बाकी ये दोनों कैलकुलेटिव थोड़ा सा पूछा गया था, ठीक है। और बाकी आप इसमें 65 प्लस कर रहे हो इसमें स्कोर, तो वो सफिशिएंट होता है, उससे ज़्यादा कट ऑफ जाता भी नहीं है SBI PO का, मतलब प्रीलिम्स का। क्लर्क में तो चले जाते हैं बट पीओ में नहीं जाता है, ठीक है। तो चलिए बात कर लेते हैं एक एक करके सभी टॉपिक की बात करें, किस तरीके से क्वेश्चन करने चाहिए, कहाँ से करने चाहिए, किस लेवल पे तैयारी करनी चाहिए, किस टाइप के क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी चाहिए। अभी आप जो लोग भी, जो सब भी मॉक लगा रहे होंगे, मैं सजेस्ट करूँगा आप लोग आप लोग एक बार smartkeeda का मॉक जरूर ट्राई करिएगा। उसका जो लेवल होता है आप सबने देखा होगा, जो भी smartkeeda का मॉक लगाते होंगे उसका लेवल थोड़ा सा हाई होता है, जो SBI PO के लेवल का होता है। तो आप उस मॉक को जरूर लगाइएगा, जिन जिनके पास ही मॉक है smartkeeda का वो वो जरूर लगाइएगा। बाकी जो लोग नहीं है, आप लोग लेना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, SONAL10 अपना कोड है, वहाँ से आप उसे परचेस कर सकते हैं, ठीक है। तो smartkeeda का जो मॉक होता है वो काफ़ी सही मॉक होता है, तो आप उसको एक बार लगा के ट्राई करिएगा, आपको आइडिया लग जाएगा कि वो पेपर का लेवल जो होता है उस टाइप का थोड़ा सा होता है। हाँ smartkeeda थोड़ा सा टफ ही होगा वहाँ से, बट उस लेवल यदि आप पकड़ लेते हो, वहाँ पे आप 55 प्लस भी स्कोर करते हो तो आप इतना गारंटेड रखो कि वहाँ पे आप जाके 65 प्लस स्कोर करोगे, 10 मार्क्स वहाँ पे आपको बढ़ना ही बढ़ना है, ठीक है। चलिए क्वांट की मैं मैं बात कर लूँ। सबसे पहले मैं, यदि आपकी बेसिक क्लियर हो गई है तो सबसे पहले आप, आपकी बेसिक क्लियर नहीं हुई तो पहले तो आप फटाफट से बेसिक क्लियर करो। एक मंथ सफिशिएंट होता है बेसिक क्लियर क्लियर करने के लिए। किसी भी टीचर को आप फॉलो करो, वहाँ से आप बेसिक क्लियर कर लो। जैसे कि मैंने आशीष अरोड़ा सर को फॉलो किया था क्वांट के लिए, तो आशीष अरोड़ा सर से मैंने पूरा बेसिक पहले सीखा था आशीष सर से, तो वहाँ से अनअकैडमी से मैंने किया था। मैंने पिछले कितने वीडियो में आपको बता भी चुका हूँ इसके बारे में। तो वहाँ से पहले बेसिक क्लियर कर लीजिए। बेसिक क्लियर करने के बाद आप प्रैक्टिस करिए, इंपॉर्टेंट ये है। और मॉक मॉक टेस्ट लगाइए, जितना ज़्यादा आप मॉक टेस्ट लगा सकते हो उतना ज़्यादा मॉक टेस्ट लगाइए। मॉक टेस्ट लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है।
और जितने भी क्वेश्चंस होते हैं आपके, जैसे कि हो गया हमारे डीआई के हो गया, अर्थमेटिक का हो गया, अर्थमेटिक के भी एक एक टॉपिक को अच्छे अच्छा कर लीजिए। उससे क्या होगा कि आपको एग्जाम में आपको ही फ़ायदा मिलने वाला है, ठीक है। तो बस मैं ये कहूँगा अर्थमेटिक के सभी टॉपिक को आप अच्छा कर लीजिए। और जो अर्थमेटिक में मैंने मैंने मेन मेन चैप्टर बता, बताया हुआ, आप चाहो तो नोट कर सकते हो, percentage, ratio, proportion, mixture, alligation, average, S I C I और प्रॉफिट एंड लॉस, इतने चैप्टर को आप नोट कर लीजिए। और टाइम एंड वर्क, इसको आपको अच्छे से कर लेना है और बाकी आपका अर्थमेटिक के लिए ये सफिशिएंट हो जाएगा इतना, ठीक है। बाकी आपको डी आई पे ज़्यादा मेहनत करना है। डी आई इसका थोड़ा कैलकुलेटिव है, कैलकुलेटिव का मतलब थोड़ा अर्थमेटिक भी मिक्स रहता है और थोड़ा सा कैलकुलेशन भी रहता है, परसेंटेज, रेशियो और आपको मिक्सचर एलिगेशन वाले भी डी आई इसमें आपको देखने को मिल सकते हैं, जिसमें उन सभी टॉपिक के कॉन्सेप्ट को यूज उसमें किया जा सकता है, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आपको क्वांट के लिए बेसिक क्लियर होना चाहिए, तभी आप अच्छा स्कोर पर कर, कर पाओगे। और बेसिक आपको थर्टी डेज़ में, यदि आपके अभी तक बेसिक क्लियर नहीं है या कुछ कुछ डाउट फंस ही जा रहे हैं, तो मैं आपको ये अब कहूँगा कि अभी से थर्टी डेज़ में आप आराम से कर लीजिए इसका बेसिक क्लियर, जितना जल्दी हो सके बेसिक क्लियर कर लीजिए। और उसके बाद मॉक लगाइए, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं हमेशा कहता हूँ जितना ज़्यादा मॉक लगाओगे, जितने ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस करोगे, उतना ज़्यादा बेनिफिट होगा आपके लिए एग्ज़ाम क्लियर करना, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको नहीं भूलना है। बाकी मैं बता देता हूँ किस किस से कितना करना है। आपको डेली पाँच डी आई सॉल्व करना है, अर्थमेटिक के हर एक चैप्टर से पाँच पाँच क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है, ये आपका काम है। ट्वेंटी फाइव सिंप्लीफिकेशन क्वेश्चन के सॉल्व करना है, दस नंबर सीरीज जिसमें रॉन्ग और मिसिंग दोनों आते हैं, ठीक है, इतना आपको करना है। और दस क्वेश्चन आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन का सॉल्व करना है। ये आप नोट कर लीजिए, आपका टू डू लिस्ट में होना ही चाहिए डेली इतने इतने क्वेश्चन कि आपको इतने इतने क्वेश्चन सॉल्व करने ही हैं, किसी भी हाल में कुछ भी हो जाए आपको इतना क्वेश्चन सॉल्व करना है। उसके बाद ही आपको नेक्स्ट सब्जेक्ट पे या नेक्स्ट टॉपिक पे जो भी आपको करना है उस पर मूव करना है। इतना प्रैक्टिस करते हो आप आराम से, आपका एक टाइम तक आते आते आपका बहुत अच्छा हो जाएगा मतलब। और जो लोग भी पूछते रहते हैं कि क्वेश्चन कहाँ से प्रैक्टिस करें, तो गाइडली का बंडल पीडीएफ कोर्स ले सकते हैं आप लोग, और उसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, SONAL10 कोड यूज कर लीजिएगा, वहाँ से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो और जिनके पास है कोई भी पीडीएफ कोर्स है या आप नहीं भी है तो, तो गूगल से भी, भी, भी डाउनलोड करके आप वहाँ से कर सकते हो। आ, बट जो लोग पूछते रहते हैं कि क्वेश्चन कहाँ से करें, तो उनके लिए मैंने एक सोर्स बता दिया, ठीक है। बाकी इतना आपको टू लिस्ट में आपको होना ही चाहिए जो आपको डेली सॉल्व करना है, तभी जाके आपकी कैलकुलेशन स्पीड। बहुत लोग पूछते हैं ना कि मुझसे क्वेश्चन तो सॉल्व हो जाते हैं बट स्पीड नहीं आती, तो उसका रीज़न ये है कि आप प्रैक्टिस नहीं करते हो। ये प्रैक्टिस आपको करना ही करना है, ठीक है, डेली करना है। अब बात करते हैं रीजनिंग की। रीजनिंग में भी आपको मैं बता दूं, आज में आपको मिसलेनियस होते हैं और हमारा पजल होता है, ठीक है। मिसलेनियस में जो हमारा होता है, जिसमें आपका मिसलेनियस में जो हमारा होता है, जिसमें हो गया इनइक्वलिटी हो गया, सिलोजिज्म हो गया, कोडिंग डिकोडिंग हो गया है, अल्फा न्यूमेरिक सीरीज हो गया, इनपुट आउटपुट हो गया, ये सभी टॉपिक को आपको डे डेली पाँच क्वेश्चन, पाँच पाँच क्वेश्चन हर एक टॉपिक से करना होता है प्रैक्टिस, ठीक है। ये प्रैक्टिस के लिए मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले मैं ये मान के चल रहा हूँ कि अभी तक आपने बेसिक क्लियर कर लिया होगा, एटलीस्ट पजल मतलब मिसलेनियस का तो आपने बेसिक क्लियर किया ही होगा। यदि नहीं किया है, अभी भी नहीं किया, तो आपके पास मैं इसके लिए आपको ट्वेंटी डेज़ से ज़्यादा का समय नहीं दे सकता हूँ। ट्वेंटी डेज़ के अंदर सारे का बेसिक क्लियर कर लीजिए अच्छे से, ताकि कोई दिक्कत नहीं, वीडियो देख के करना हो, जहाँ से करना हो, रिविजन करना हो, आप उसको बेसिक क्लियर कर लीजिए अच्छे से। ट्वेंटी डेज़ के अंदर आप पाँच पाँच क्वेश्चन को डेली सॉल्व करना स्टार्ट कर दीजिए। पजल के लिए मैं आप सब लोग को बता दूँ, पजल में आपको पजल्स के लिए डेली फाइव क्वेश्चंस पजल के आपको प्रीलिम्स लेकर अभी से प्रैक्टिस करनी चाहिए। जो हाई हाई लेवल के, थोड़ा सा मॉडरेट लेवल के पजल होते हैं, उसको सॉल्व करिए, क्योंकि उससे क्या होगा कि आपकी वो जो स्पीड है पढ़ने की, एक तो होता है कि पजल को फास्ट पढ़ना, क्योंकि कभी कभी आपको होगा एस बी आई ना लॉन्ग वाला पजल पकड़ा देगा, लॉन्ग वाला पजल पकड़ा देगा तो फिर आप वहाँ पे फंस नहीं जाओ, इसलिए आपको डेली प्रैक्टिस करते रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट क्या है ना कि जब आप घर में लगाते हो, mock test लगाते हो खुद से या खुद से क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हो, वहाँ पे जितना टाइम लगता है ठीक उतना ही टाइम एग्जाम में भी लगता है। आप ये सोचोगे ना कि यहाँ पे मैं एक, एक पजल को पाँच मिनट में सॉल्व कर रहा हूँ तो वहाँ पे दो मिनट में या तीन मिनट में मैं कर दूंगा, तो वो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि जितना टाइम आपको यहाँ लग रहा हो सकता है थोड़ा सा ज़्यादा ही लग जाए दस बीस सेकंड वहाँ पे, क्योंकि वहाँ पे सिस्टम भी पुराना होता है या बहुत सारी माउस वाली बात है, स्क्रॉलिंग वाली बहुत सारी दिक्कत वहाँ पे आती है, तो हो सकता है वहाँ पे दस बीस सेकंड ज़्यादा ही लग जाए बट कम नहीं लगता है। तो आप यहाँ पे जब खुद से प्रैक्टिस करते हो, जब सेल्फ स्टडी करते रहते हो, उस टाइम में जो स्पीड आपकी होती है वही स्पीड आपकी होती है है इंपॉर्टेंट, और वही आपको एग्जाम में सिलेक्शन तक दिलाती है, ठीक है। तो अभी जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना बेनिफिट आपके लिए होगा। पर मैंने इसके लिए अंकुश लांबा सर को फॉलो किया था, आप सब लोग को मैंने प्रीवियस वीडियो सब में बताया भी हुआ है कि मैंने अंकुश लांबा सर को फॉलो किया था रीजनिंग के लिए। तो मैंने अनअकैडमी पे उनके वीडियो वगैरह देखे हुए थे और वहाँ से मैं सीख के और खुद से प्रैक्टिस करता था। इंपॉर्टेंट ये है कि प्रैक्टिस खुद से करना है। बाकी मैंने टू do list आपको बता दिया डेली कैसे करना है, पाँच पाँच क्वेश्चन मिसलेनियस के हर एक टॉपिक से करना है और पजल के पाँच क्वेश्चन आपको करना है, ठीक है। अब बात करते हैं इंग्लिश की, हमारे सेक्शन इंग्लिश की। तो इंग्लिश में मैंने हमेशा कहा है कि एक ही स्ट्रेटजी रहती है हमें, रीडिंग आपको करनी है खुद से द इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर की, और इसके अलावा खुद से रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन को सॉल्व करना है, एरर डिटेक्शन के क्वेश्चन को सॉल्व करना है, पैराजम्बल के क्वेश्चन को सॉल्व करना है। जितने भी टॉपिक हैं इंग्लिश के, सभी टॉपिक के क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है खुद से। जितने भी आपको टॉपिक दिख रहे हैं उसमें, उससे पाँच पाँच क्वेश्चन डेली सॉल्व करना है। एक आपको लॉन्ग आरसी खुद से डेली सॉल्व करना चाहिए, और जो रीडिंग करते हो, जो वहाँ पे वर्ड मीनिंग या वोकैब आपको दिक्कत आती है, उसको आप एक बार मीनिंग ज़रूर गूगल से या कहीं से डिक्शनरी से आप देखेंगे और एक बार उसको ज़रूर देख लीजिएगा कि उस, उस वो जो, जो वर्ड था उसका मीनिंग क्या होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप डेली खुद से कर सकते हैं, क्योंकि किसी भी चीज़ से बहुत सारे लोग पूछते हैं कि रीडिंग, और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ इसमें यह है कि बहुत सारे लोग बोलते हैं ग्रामर स्किप कर दे, तो नहीं, आप ग्रामर के बेसिक आपको क्लियर होने ही चाहिए। अभी तक नहीं किया तो फटाफट कर लो, 20 से 25 दिन में कर लो उसको भी क्लियर, ग्रामर के बेसिक को, और उसके बाद प्रैक्टिस में लग जाइए, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि ग्रामर का बेसिक क्लियर होगा तभी आप एरर डिटेक्शन, पैराजम्बल या आरसी तो आप कर लोगे बिना ग्रामर के, के भी, क्योंकि उसमें एक या दो क्वेश्चन ही होते हैं ग्रामर बेस्ड, बाकी और सब में आपको दिक्कत ना हो, इसलिए ग्रामर के बेसिक क्लियर कर ही लीजिए, वो ज़्यादा बेहतर होगा आपके लिए, ठीक है। और क्योंकि अभी आप भी कर लोगे फिर आपके मेंस भी आएगा, तो फिर मेंस में भी, भी वो आपको को करना पड़ जाएगा, तो अभी आप कर ही लो। बाकी आरसी के क्वेश्चन सॉल्व करो, लॉन्ग लॉन्ग आरसी खुद से सॉल्व करो, क्योंकि किसी और को सॉल्व करते देखने से बेहतर आप खुद से सॉल्व करो। स्किमिंग करने की कोशिश करो फास्ट, और खुद से सॉल्व करने की कोशिश करिए, ठीक है। और बाकी डेली टू do list को फॉलो करिए। और एक और टू do list में आपको मैं जोड़ देता हूँ करंट अफेयर्स, करंट अफेयर्स और बैंकिंग अवेयरनेस, इसकी एक एक वीडियो जरूर देखिए। बैंकिंग अवेयरनेस की वीकली पीडीएफ से भी, भी पढ़ सकते हैं, बट इसकी एक वीडियो अभी से जरूर देखिए, और इसको वीकली पीडीएफ से इसकी भी, भी रिवीजन करिए करंट अफेयर्स की, क्योंकि ये भी यही आपको मेंस में, क्योंकि आपको सिर्फ प्रीलिम्स तो निकालना है नहीं, मेंस भी निकालना है, तो वही आपको काम देगा आगे मेंस में, ठीक है। बाकी और भी कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, और मैं आप सबके रिप्लाई वहाँ पे कर दूंगा। बाकी जो लोग भी टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम की, वहाँ से ज्वाइन हो जाइए। और Instagram पे हमें फॉलो करना चाहते हैं तो उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से फॉलो कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं जल्दी नए वीडियो के साथ। Bye, take care, all the very best. पढ़ाई करते रहिए, ठीक है। Bye, love you all, bye.